Hello everybody, welcome to my YouTube channel Legal Prasad. आज हम देखने वाले हैं Legal History. आज का हमारा टॉपिक है Legal History और हम ये देखने वाले हैं कि Legal History हमें क्यों पढ़ना है, ये क्यों ज़रूरी है। इसका इंट्रोडक्शन हम पढ़ेंगे, उसके बाद Legal History मतलब हमारा जो आज का Legal system है उसके लिए हमारा पास्ट का मतलब जो हिस्ट्री का Legal system है वो कैसे रिस्पॉन्सिबल है, तो ये सब चीज़ें हम देखने वाले हैं। हमें एक चीज़ ध्यान में रखनी है, अगर कोई भी इंसिडेंस आज होता है या कोई भी अगर डिसीजन आज लिया जाता है तो उसके पीछे कुछ हिस्ट्री होती है। तो ये हिस्ट्री उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है जो आज डिसीजन लिया जाता है या फिर कोई आज इंसिडेंस होता है, मतलब हिस्ट्री का जो रिजल्ट होता है वो आज का प्रेजेंट होता है। तो इसीलिए हमें Legal History पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। आज का हमारा Justice system है या जुडिशरी है, उसके जो एग्जीक्यूटिव्स है या फिर जजेस है, एडवोकेट है, या फिर ये जुडिशियल, जुडिशियल सिस्टम का जो मशीनरी है, जस्टिस का मशीनरी है, तो इसके लिए कौन-कौन कॉन्ट्रीब्यूटर्स है, कौन-कौन स्टेक होल्डर्स है, ये हम सब देखने वाले हैं। और ये आज ही नहीं है, ये सालों से चला आ रहा है। तो हमारा जो जुडिशियरी सिस्टम है या जस्टिस का जो मशीनरी है, ये पीरियोडिकली इवॉल्व हुआ है। उसमें कुछ फेजेस थे, उसमें वो चेंजेस आते गए हैं। जैसे कि सोसाइटी चेंज हुआ है, सोसाइटी इवॉल्व हुआ है, तो Justice system भी इवॉल्व हुआ है, Justice system भी चेंज हुआ है। जैसे लोगों का हैबिटेट चेंज हुआ है, रहने का तरीका चेंज हुआ है, तो उनका अप्रोच चेंज हुआ है, तो उसी के हिसाब से भी जस्टिस चेंज हुआ है। ऐसे बहुत बार देखा जाता है कि जो चीज़ या जो कुछ एक्टिविटी थी वो कुछ साल पहले क्राइम था या ऑफेंस था, लेकिन आज हमारे जुडिशियरी ने उसको परमिशन दिया है। जैसे कि ट्रिपल तलाक, पहले ट्रिपल तलाक माना जाता था, लेकिन आज ट्रिपल तलाक जो है वह एबॉलिश किया है। तो ऐसे बहुत सारे लॉज है। एडल्ट्री जो है वो पनिशेबल था, लेकिन आज एडल्ट्री जो है वो पनिशेबल नहीं है। वो डिवोर्स का ग्राउंड ज़रूर है, लेकिन वो पनिशेबल नहीं है। तो इसी के लिए हमें थोड़ा पास्ट में झांकना ज़रूरी है, हमें थोड़ा हिस्ट्री पढ़ना ज़रूरी है। तो पहले शुरुआत करते हैं इंट्रोडक्शन से। ये जो Legal History है ये किसके साथ डील करता है? हमारा जो Legal system है उसका कैसे ओरिजिन हुआ है, वो कैसे इवॉल्व हुआ है और उसका डेवलपमेंट कैसे हुआ है पीरियोडिकली, मतलब पाँच साल में, दस साल में, पचास सालों में, हंड्रेड, सौ सालों में, तो उसका कैसे चेंजेस हुआ है, ये सब चीज़ें हम इसमें देखने वाले हैं। हमें ये हिस्टोरिकल बैकग्राउंड रहना बहुत ही ज़रूरी है। उसी के बाद हम ये सोच सकते हैं कि अगर कोई चेंज हुआ है तो वो क्यों हुआ है, उसके पीछे क्या लॉजिक है। ये अगर हमें समझ में आता है तो हमें आज के जो लॉज हैं, आज के मान लो कोई ऑर्डिनेंस वगैरह है, तो उसको समझने में हमें ईजी हो जाएगा। इसलिए हमें हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। आज का जो Legal System है ये किस पे डिपेंड है? ब्रिटिश के Legal System पे डिपेंड है। जैसा हम देखते हैं, मान लो आईपीसी है या फिर लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है, ये हमने आज नहीं, ये एटीन, 1872, 76 से ये सब चीज़ें चला आ रहा है। तो इसीलिए हमारा जो आज का जो Legal System है उसे जानने के लिए हमारा हिस्टोरिकल Legal System पढ़ना या जानना बहुत ही ज़रूरी है। और ये जो हिस्ट्री है और लॉ है ये कभी सेपरेट नहीं हो सकते। अगर आपको लॉ पढ़ना है या फिर जानना है ये चेंजेस क्यों हुए हैं, तो उसके लिए हमें उसका हिस्ट्री पढ़ना ज़रूरी है। तो हम लॉजिकली सोच सकते हैं कि हाँ ये ये चेंजेस हुए हैं, ये चेंजेस के बाद ये डिसीजन पे कंक्लूड हुआ है। तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। इसमें हम पढ़ने वाले हैं कि अराइवल ऑफ ब्रिटिश, ब्रिटिश जब अराइव हुए हैं 1601 में हुए हैं, तब से लेके हमारी India जो कंट्री है 15 अगस्त 1947 को इंडिपेंडेंट मिला है। तो ये जो दोनों फेज़ है, इन ये दो फेज़ में जो कुछ चेंजेस हुए हैं या जो कुछ चेंजेस अडॉप्ट किए हैं, तो वो सब चीज़ों का, वो सब चेंजेस का हम इसमें स्टडी करने वाले हैं। चार्टर ऑफ 1600 और establishment of East India Company. ये चार्टर होता क्या है? ये चार्टर एक परमिशन होता है या फिर एक ऑर्डिनेंस होता है या फिर एक डॉक्यूमेंट होता है ऑथोराइज्ड लीगल, जो ये east india company को दिया गया था ताकि वो ट्रेड कंडक्ट कर सके India में। तो ये जो चार्टर है ये 1600 में दिया गया है जब ब्रिटिश हमारे India में आए थे। क्यों आए थे? ट्रेड करने के लिए। उन्होंने पहले सोचा नहीं था कि हम यहाँ पे आके रूल करेंगे, वो सिर्फ ट्रेड करने के लिए आए थे। लेकिन जैसे हमारे ज्योग्राफिकल कंडीशंस या सब लोगों की सोसाइटी की कंडीशंस जैसे उन्होंने देखी है, तो फिर उन्होंने धीरे-धीरे उसको डोमिनेट करना शुरू किया है। तो उन्होंने हमें, हमारा India को कॉलोनाइज़ किया है। तो ये जो 1600 का जो चार्टर है ये सबसे पहले इशू किया था क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट ने दिसंबर 31 1600 में। ये डेट्स, डेट्स में थोड़ा बहुत चेंजेस हो सकता है क्योंकि बहुत बार ये डिबेटेबल टॉपिक होता है कि कौन से सही डेट्स हैं, लेकिन जो एग्जामिनर है उनको भी ये पता है कि डेट्स में थोड़ा बहुत आगे पीछे होने वाला है। So need not to worry, need not to get confused, please follow and stick to one date. एक अच्छा कोई भी सोर्स फॉलो करो और उसी की डेट्स को अडॉप्ट कर लो। क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट ने 31 दिसंबर 1600 को ये चार्टर इशू किया है। क्या चार्टर इशू किया है? The governor and company of merchants of London trading into East Indies. मतलब ये जो गवर्नर है या फिर कंपनी के जो मर्चेंट्स हैं, कहाँ के? लंदन के, उन्होंने ईस्ट इंडीज़ में ट्रेड करने के लिए परमिशन दिया है। तो ये ईस्ट इंडीज़ जो कहा गया है ये हम आगे देखने ही वाले हैं, लेकिन ये जो ईस्ट इंडीज़ में क्या-क्या आता है, एशिया आता है, अफ्रीका आता है, अमेरिका आता है। तो यहाँ पे उनको ट्रेड करने के लिए परमिशन दिया गया था। ये जो चार्टर था ये 15 इयर्स के लिए था, पूरे 15 साल वो यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। उसके बाद जैसे भी कंडीशंस होंगे उसी के हिसाब से वो रिन्यू करेंगे। लेकिन अगर ये ट्रेड सक्सेसफुल नहीं होता है या फिर प्रॉफिट आना जितना एक्सपेक्टेड है उतना नहीं आता है, तो ये ट्रेड या फिर ये जो चार्टर है ये रिवोक किया जाएगा। और ये रिवोक करने के लिए 2 इयर्स का नोटिस पीरियड दिया जाएगा east India Company को, अगर ये प्रॉफिटेबल नहीं होता है तो। लेकिन ऐसा नहीं होता है, ये जो ट्रेड है ये प्रॉफिटेबल साबित होता है। तो इसलिए क्या हुआ है देखो, ये जो 15 इयर्स का जो चार्टर है ये विड्रॉ किया जाता है और एक नया चार्टर दिया जाता है किंग जेम्स फर्स्ट के द्वारा। थर्टी फर्स्ट मई 1609 को ये चार्टर दिया जाता है और East India Company को अनलिमिटेड या लाइफ टाइम के लिए ट्रेड करने के लिए परमिशन दिया जाता है। तो कंपनी के पास अभी 1609 के बाद ट्रेड करने के लिए लाइफ टाइम परमिशन है, मतलब जब तक कंपनी चाहे तब तक वो ट्रेड कर सकते हैं। तो ये जो मैनेजमेंट का जो राइट्स है ये भी दिया गया था East India Company को। वो एक गवर्नर अपॉइंट कर सकते हैं या गवर्नमेंट अपॉइंट होगा, उसके साथ एक कमेटी होगी 24 डायरेक्टर्स की। तो ये मिलके एक ऑफिस कॉन्स्टिट्यूट करते हैं और इनका जो टेन्योर है ये एक साल का होगा। एक साल के बाद इनका टेन्योर ख़त्म होगा। अगर वो चाहे तो री इलेक्शन कर सकते हैं, मतलब वो एलिजिबल है री इलेक्शन के लिए। तो ये सब मिलके एक जनरल कोर्ट फॉर्म करते हैं। और अगर किसी को रिमूव करना है, मान लो परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है या फिर कोई अगेंस्ट लॉ कुछ एक्टिविटी करता है, तो उन्हें बिफोर एक्सपायरी ये निकाल सकते हैं और नया person, new person can be appointed या फिर इलेक्टेड, जितना भी बचा हुआ पीरियड है वो साल के लिए, एक साल है या दो महीने है, चार महीने, जो भी मंथ या जो भी पीरियड बाकी है उसके लिए नया अपॉइंटमेंट होने वाला है। ये था मैनेजमेंट के लिए। अभी हम देखते हैं लेजिस्लेटिव पावर। लेजिस्लेटिव पावर क्या होता है? ये लेजिस्लेटिव पावर जो है, जैसा हमारे पार्लियामेंट में हमारे एमपीज हैं, तो ये क्या करते हैं, बिल लाते हैं, बिल पास करते हैं, प्रेसिडेंट उन्हें साइन कर देता है, कंसेंट देता है और फिर वो लॉ बन जाता है। तो ये सब लेजिस्लेचर में होता है। तो ऐसे ही लेजिस्लेटिव पावर कंपनी को दिए गए थे। लेजिस्लेटिव पावर दिया है मतलब क्या है, लॉ मेकिंग पावर है। कंपनी खुद के लॉज बना सकती है, लेकिन उन्होंने कुछ लिमिटेशंस रखे थे कंपनी के लिए। कंपनी लॉज बना सकता है, ऑर्डिनेंस बना सकता है, लेकिन वो सब रीजनेबल हो होने चाहिए। और ये जो लॉ है ये इंग्लिश लॉ के अगेंस्ट नहीं होना चाहिए। मतलब जैसा इंग्लिश लॉ का दायरा है या जो इंग्लिश लॉ सोचता है या जो इंग्लिश लॉ एग्जीक्यूट करता है, उसी के हिसाब से उन्हें जो east India Company है उनको उसी के हिसाब से लॉ बनाने हैं। ये कॉन्ट्ररी नहीं होना चाहिए या फिर ब्रिटिश लॉ के अगेंस्ट नहीं होना चाहिए, इंग्लिश लॉ के अगेंस्ट नहीं होना चाहिए। तो ये था लेजिस्लेटिव पावर। और क्या था कि अगर कोई भी पेटी केसेस है, छोटे मोटे जो केसेस है, तो वो केसेस ट्राई किए जा सकते हैं कंपनी के द्वारा। वो चाहिए तो फाइन they सकते हैं या फिर इम्प्रिजन में डाल सकते हैं, प्रिजन में डाल सकते हैं। तो ये पावर जो है, ये जो राइट्स है, ये East India Company को दिए गए थे, लेकिन उन्हें कैपिटल पनिशमेंट का राइट नहीं था। कैपिटल पनिशमेंट क्या होता है? या तो डेथ डेथ सेंटेंस होता है या फिर लाइफ इम्प्रिजनमेंट है। तो ये जो सीवियर तरीके के जो पनिशमेंट्स थे, कैपिटल पनिशमेंट, वो देने का राइट अभी तक कंपनी को नहीं दिया था। आगे बढ़ते हैं, kings committee. अभी ये जो kings committee है, इसमें लिमिटेड पावर दिए गए थे 1600 का जो चार्टर बना था उसमें। तो इसके वजह से क्या हुआ था कि East India Company को ऑफेंसेस कंट्रोल करने में बहुत दिक्कत आती थी। मर्डर हो या फिर म्यूटिनी हो या फिर उनको अगर डिसिप्लिन मेंटेन करनी है सर्वेंट्स में, तो वो करने के लिए बहुत सारी दिक्कतें आती थी। फिर बहुत बड़ा प्रॉब्लम था। अगर किसी को कंट्रोल करना है तो उसको उसके क्राइम के सीवियरिटी के हिसाब से पनिशमेंट देना होता है। जैसे पहले था रेट्रीब्यूटिव थ्योरी, अगर हम अगर आपने सुना है तो उसमें क्या था, आई फॉर एन आई, मतलब हीनियस क्राइम अगर होता है तो पनिशमेंट अगर उतना है तो वो फियर होता है सोसाइटी में। तो ये सब चीज़ें नहीं हो नहीं मेंशन की थी 1600 के चार्टर में। तभी क्या हुआ है, एक royal commission आया है। ये क्या है, मार्शल लॉ एग्जीक्यूट करता है, ये कंपनी को एम्पावर करता है कि आप उनके आप उनके जो राइट्स है वो बढ़ा दिए जाते हैं। तो इसमें क्या होता है, जो कैप्टन है, शिप का कैप्टन है, वही केसेस ट्राई करेगा, पनिश भी करेगा क्रिमिनल्स को। नॉर्मली सभी ट्रेड एक्टिविटीज जो थे वो शिप से होते थे। तो शिप में बहुत सारे लोग लोग थे, तो वहाँ पे क्राइम भी होता था। तो अगर क्राइम होता है तो उसके लिए कोई रिस्पॉन्सिबल पर्सन अपॉइंट करना ज़रूरी है वो क्राइम ट्राई करने के लिए। तो वो रिस्पॉन्सिबल पर्सन कौन था? कैप्टन था। वो शिप का जो कैप्टन है वो रिस्पॉन्सिबल था। तो इसी के लिए ये कैप्टन को ये पावर दिए थे, वो ट्राई कर सकता है ये केसेस, और अगर चाहे तो किसी को पनिश भी कर सकता है, कोई भी क्रिमिनल को पनिश कर सकता है। लेकिन इसके वजह से क्या होता था, कैप्टन को ऑलरेडी बहुत सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ थे, तो वो ओवरबर्डन था ये जस्टिस करने के लिए। और इसमें प्रॉब्लम भी बहुत आते थे क्योंकि वो अनबायस्ड डिसीजन नहीं दे पाता था। मान लो अगर कोई कैप्टन है और एक क्रिमिनल आया है, उन, उसने क्राइम किया है, अगर वो क्रिमिनल कैप्टन की बात मानता है या फिर उसके हिसाब से काम करता है या फिर उसको कुछ गिफ्ट देता है, तो वो कैप्टन का डिसीजन इन्फ्लुएंस करता है, तो अनबायस्ड डिसीजन नहीं होता था। तो ये सब दिक्कतें सब आती थी। तो ये जो royal commission था, जो उनके पावर्स बढ़ा दिए गए थे, तो ये किंग्स जेम्स वन ने अपॉइंट किया था। ये 14 दिसंबर 1615 को ये डिसाइड किया गया था और इसमें कैपिटल ऑफेंस के लिए भी जगह बनाई है। मतलब आप कैपिटल ऑफेंस, मतलब कैपिटल ऑफेंस के लिए या कैपिटल ऑफेंस के जो केसेस है वो ट्राई करने के लिए परमिशन दी गई थी। तो ये जो है ये सिर्फ एडवाइस लिया जाएगा जूरी से। अगर कोई भी कैपिटल ऑफेंस है उसके लिए अगर कोई डिसीजन लेना है तो वो जूरी से एडवाइस लेना ज़रूरी है। और ये जूरी मतलब क्या था, ये ट्वेल्व सर्वेंट्स का एक ग्रुप था, तो उनसे ये एडवाइस लेना बहुत ज़रूरी है। और ये सब लॉ थे, ये शिप में थे। उसी के बाद जहाँ पे ये रहते थे, जहाँ पे ये रेसिडेंस वगैरह था, तो किंग्स जेम्स फर्स्ट ने फिर फोर्थ फेब 1623 को royal commission को और पावर्स दिए हैं। क्या पावर्स दिए हैं कि वो लैंड पे होने वाले केसेस भी ट्राई कर सकते। तो ये दो चीज़ें बहुत बड़ी थी, जो सीज, हाई सीज में जो होते थे या शिप में जो ऑफेंसेस थे वो भी ट्राई कर सकते हैं, और जो लैंड पे जो ऑफेंसेस होंगे, क्राइम होंगे, वो भी ट्राई कर सकते थे। तो इस तरह से वो राइट्स बढ़ा दिए गए थे। आगे आइए देखते हैं चार्टर ऑफ 1661। अभी 1600 में लिमिटेड पावर दिए गए थे, तो अभी ये चेंजेस हुआ है। 1600 में जो लिमिटेड पावर्स थे तो उसके वजह से उनको सर्वेंट्स को कंट्रोल करना बहुत ही डिफ़िकल्ट था, या फिर उनको डिसिप्लिन में लाना बहुत ही ज़रूरी था और बहुत ही डिफ़िकल्ट था, इसलिए ये सब चेंजेस लाए थे। तो जैसे कंपनी ने रिक्वेस्ट किया था कि उनके पावर जो है वो बढ़ाने चाहिए, तो ये कंसिडर करते हुए किंग जो है चार्ल्स टू, इन्होंने थर्ड अप्रैल 1661 को एक चार्टर इशू किया है और उसमें गवर्नर एंड काउंसिल जो है फैक्ट्री के, उनको ये पावर दिया है कि वो सिविल और क्रिमिनल केसेस ट्राई कर सकते हैं, इंक्लूडिंग कैपिटल ऑफेंसेस। लेकिन उनको ये ध्यान रखना है कि वो इंग्लिश लॉ के हिसाब से ही चलेंगे, उनको जो फॉलो करना है वो इंग्लिश लॉ फॉलो करना है, उसके अगेंस्ट उन्हें कुछ भी नहीं करना है। अगर मान लो कोई गवर्नर नहीं है तो चीफ ऑफ द फैक्ट्री जो है वो उसकी जगह लेगा, और वो चीफ ऑफ द फैक्ट्री और काउंसिल जो है उनको अथॉरिटी दी गई थी, वो ऑथोराइज्ड पर्सन है ये सब केसेस ट्राई करने के लिए। अभी ये जो ऑथोराइज्ड पर्सन थे, मान लो चीफ ऑफ द फैक्ट्री है या फिर गवर्नर है या काउंसिल्स है, तो ये जो अपॉइंटमेंट का राइट किसको दिया गया था? कंपनी को दिया था। तो जैसा कंपनी को दिया था तो इसके वजह से क्या होता है कि कंपनी ट्रेड करती है, लॉ भी उन्हीं के हिसाब से बनाया जाता था, तो उनको जैसे चाहिए वो लॉज बनाते थे और एक्सप्लॉयटेशन करते थे। अभी ये जो प्रेसिडेंट है, जो कोई हेड होगा, तो उनको राइट टू वोट दिया गया था। राइट टू वोट के लिए एक कंडीशन था, जिसका भी शेयर कैपिटल 500 पाउंड्स है उसको एक वोट करने के लिए प्रोविजन है। उसके बाद अगर एडिशनल स्टॉक है 500 पाउंड का तो उसको और एक वोट करने की प्रोविजन है, या वो और एक बार वोट कर सकता है। तो ये सब चार्टर उसमें दिए गए थे, ये सब प्रोविजंस उसमें दिए गए थे। अभी हम देखते हैं Surat settlement. अब ये Surat settlement क्या है? जब भी ये ब्रिटिश आए थे तभी उन्होंने एक टारगेट किया था। सूरत है, मद्रास है, बंगाल प्रेसिडेंसी है या फिर कैलकाटा प्रेसिडेंसी है। मान लो ये इंडिया है, यहाँ पे पाकिस्तान है पूरा, ओके, ये मान लो सऊदी अरेबिया है। Please adjust with my drawing. तो ये जो सूरत प्रेसिडेंसी था तो ये यहाँ पे था, जहाँ पे गुजरात है, आज का गुजरात है, महाराष्ट्र है, गोवा है, कर्नाटका है, ये सब वो सूरत प्रेसिडेंसी में था। ये जो प्रेसिडेंसी था ये पूरा मद्रास प्रेसिडेंसी था यहाँ तक, और इसके ऊपर जो था वो बंगाल प्रेसिडेंसी था। तो सबसे पहला जो हुआ था वो Surat settlement था। सबसे पहला टारगेट था ब्रिटिश का वो सूरत पे होल्ड करना। ये क्यों इम्पोर्टेंट था? सूरत उन दिनों बहुत ही इम्पोर्टेंट था कमर्शियली, क्योंकि मैक्सिमम ट्रेड ट्रेडिंग जो होता था ये सूरत में ही होता था। क्यों होता था? क्योंकि ये कमर्शियल सेंटर था मुगल एम्पायर का, और ये जो सऊदी अरेबिया यहाँ पे हज था, तो मतलब जो कोई लोग थे वहाँ पे रहने वाले, तो वो क्या करते थे, यहाँ पे ट्रैवल करते थे हज को। ये थाउजेंड्स ऑफ पीपल जो है वो ट्रैवल करते थे हज को, जितने भी मुगल्स थे। तो उसके वजह से ये बहुत ही प्राइम लोकेशन था, बहुत ही इम्पोर्टेंट था, और कमर्शियल ट्रेडिंग के हिसाब से वो बहुत ही वैल्यूएबल था। तो इसलिए ये डिसीजन लिया गया, इसलिए ये डिसाइड किया गया उन्होंने कि सूरत को पहले कैप्चर करो। तो जैसे मैंने बोला पहले कि हिस्ट्री के लिए, हिस्ट्री के साथ ज्योग्राफिकल कंडीशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर कोई ज्योग्राफिकल कंडीशन है और वो अच्छे है तो वहाँ पे हिस्ट्री हुआ है। जैसा कि ये सूरत है, यहाँ पे बहुत बड़े पोर्ट्स थे, ये पूरा एरिया जो है ये पूरा सी कोस्ट था। तो ये सी कोस्ट होने की वजह से यहाँ पे बहुत सारे पोर्ट्स थे, यहाँ पे ट्रेडिंग के लिए ज़्यादा स्कोप था और बहुत ही बड़ा कमर्शियल सेंटर था। इसीलिए ब्रिटिश ने ये डिसाइड किया था कि पहला जो कैप्चर करेंगे वो पहला सूरत एरिया होगा। तो ये बहुत ही सूटेबल एरिया था फैक्ट्री के लिए, कमर्शियल सेंटर था मुगल एम्पायर का, और जैसा मैंने कहा कि बहुत सारे लोग अरब जाते थे हज के लिए।
तो इसी के, इसी की वजह से सूरत एक इम्पॉर्टेंट सेंटर था। अब देखते हैं Establishment of Surat factory. अभी surat factory, फैक्ट्री मतलब होता क्या है, जहाँ पे ये फैक्ट्री एक ऐसा एरिया होता था जहाँ पे इंग्लिशमैन रहते थे, उनका रेसिडेंस होता था, उनका काम, वो सब काम वगैरह करते थे, वो एरिया होता था, उसको उन्होंने फैक्ट्री बोला है। जो किंग जेम्स फर्स्ट थे उन्होंने अपना एक एम्बेसडर भेजा था, सर थॉमस रो। उन्होंने ये एम्बेसडर को जो एम्पेरर थे उस वक्त के जहांगीर, उनके पास भेजा है। अभी जहांगीर को जैसे भेजा है, बहुत सारे गिफ्ट्स लाए थे, बहुत सारा पैसा दिया गया था, तो उसकी वजह से जहांगीर खुश हो गया और वो जहांगीर खुश होके उन्होंने ट्रेड के लिए परमिशन दे दी। तभी एक रॉयल फरमान ग्रांट किया था जहांगीर के द्वारा ब्रिटिशर्स को। ये फरमान ये था कि वो एक फैक्ट्री इस्टेब्लिश कर सकते हैं सूरत में। ये 1615 की बात है और ये फ्री ट्रेड कर सकते हैं, उन्हीं के हिसाब से वो ट्रेड कर सकते हैं। तो ब्रिटिश ने एक एडमिनिस्ट्रेटिव हेड रखा था जो कि प्रेसिडेंट है या गवर्नर भी कहा जाता था। और बाद में 1687 में ये जो प्रेसिडेंट और काउंसिल ऑफ सूरत, ये जो सीट है, ये ट्रांसफ़र हुआ था बॉम्बे को और बॉम्बे एक इंडिपेंडेंट प्रेसिडेंसी बन गया था और सूरत उसको सबॉर्डिनेट प्रेसिडेंसी बना दिया गया था। तो ये एडमिनिस्ट्रेशन के हिसाब से उन्होंने ये चेंजेस किए थे ब्रिटिशर्स ने। अभी जैसा कि फरमान उनको मिला था ब्रिटिशर्स को जहांगीर के द्वारा, तो एडमिनिस्ट्रेशन का जो पूरा राइट है या एडमिनिस्ट्रेशन का पूरा पावर जो है उन्होंने उनके पास लिया था। तो उन्होंने क्या किया है, Justice system बिल्ड करने के लिए एक प्रेसिडेंट और काउंसिल जो है ये अपॉइंट किए थे। और ये अपॉइंट किसने किया है, कंपनी ने। तो कंपनी जो है ट्रेड भी वही करेगी और लॉज भी वही बनाएंगे। तो लॉज ही ऐसे बनाएंगे कि हमारे यहाँ के रिसोर्सेस जो है वो पूरी तरह से एक्सप्लॉइट करेंगे, पूरी तरह से लूट के ले जाएंगे। तो लॉज भी ऐसे ही बना दिए जाते थे। तो ये जो प्रेसिडेंट और काउंसिल है, इन्होंने एक कोर्ट कॉन्स्टिट्यूट किया था। तो ये जो कोर्ट है ये डुअल सिस्टम कोर्ट था। डुअल सिस्टम मतलब क्या, सिविल केसेस भी ट्राई होंगे और क्रिमिनल केसेस भी ट्राई होंगे। जो सिविल केसेस ट्राई होने वाले हैं या होते थे वो पर्सनल लॉस पे थे। मान लो हिंदू केसेस जो है वो हिंदू पर्सनल लॉस के हिसाब से ट्राई होंगे, या मुस्लिम लोग जो है उनको मुस्लिम पर्सनल लॉस के हिसाब से केसेस ट्राई किए, किए जाएंगे। तो आज भी अगर हम देखते हैं हमारे फैमिली लॉज में हिंदू के लिए अलग लॉज है, मुस्लिम के लिए अलग लॉज है, क्रिश्चियन के लिए अलग है। तो लॉज अलग है मतलब अलग अलग प्रोविजन उनको दिए गए हैं। तो आज का ये जो सिस्टम है ये बहुत सालों से चलता आ रहा है। ये पर्सनल लॉज को बहुत बड़ा वैल्यू दिया है हमारे जुडिशियल सिस्टम में या Justice system में। जो क्रिमिनल केसेस थे वो सिर्फ मोहम्मदन लॉ के हिसाब से ही ट्राई होते थे। जब ब्रिटिश इंडिया में आए थे तो उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन तो पूरी तरह से ले लिया था, लेकिन जो सिक्योरिटी सिस्टम था वो उन्होंने मुगल का जो है वो कंटिन्यू किया था। जैसे सूबेदार होता है या दरोगा है, ये जो वर्ड्स है ये आज भी यूज़ किए जाते हैं, तो ये मुग़ल के पीरियड से ये चलता आ रहा है। तो उन्होंने वो सिस्टम जो है वो उनके हिसाब से थोड़ा बहुत चेंजेस किया है, नहीं तो बाकी का सब कंटिन्यू किया है। जो डिस्प्यूट्स होते थे इंग्लिश मैन के बीच में, जो ब्रिटिशर्स है उन्हीं के बीच में अगर कोई डिस्प्यूट्स है तो इंग्लिश लॉ के हिसाब से वो ट्राई किए जाते थे। हिंदू जो है वो हिंदू पर्सनल लॉ, मुस्लिम जो है वो मुस्लिम पर्सनल लॉ के हिसाब से। हिंदू और कोई इंग्लिश मैन के बीच में अगर कोई भी प्रॉब्लम है या कोई भी डिस्प्यूट्स है तो एक काजी अपॉइंट किया गया था और ये उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी ये सॉल्व करने की। लेकिन जैसा कि ब्रिटिश ये डोमिनियन स्टेटस स्टेट में थे तो ये डोमिनेट करते थे इंडियंस को, तो तभी हमारे इंडियंस को बैकफुट पे जाना पड़ता था। अभी ये जो केसेस ट्राई होते थे, ये जो जजेस थे उस वक्त के लिए, जो कोई ट्राई करेगा ये केसेस, तो वो कोई नॉलेजेबल पर्सन नहीं थे, उनको लॉ के बारे में कोई ज़्यादा नॉलेज नहीं होता था। ये कौन होते थे? या तो कोई सीनियर ऑफिसर होता था या फिर शिप का जैसे हमने देखा कैप्टन होता था, तो उनको ये लॉ के फील्ड में कोई स्पेसिफिक ऐसा नॉलेज नहीं था। तो वो जो कोई केसेस ट्राई करते थे वो उन्हीं के हिसाब से करते थे, जैसे उनका कॉमन सेंस है या फिर विजडम है या फिर उनको अगर थोड़ा बहुत कोई जस्टिस का सेंस है, उसी के हिसाब से करते थे। वो कभी इम्पार्शियल या फिर अनबायस्ड डिसीजन नहीं दे पाते थे। वो हमेशा कुछ ना कुछ चीज़ों से इन्फ्लुएंस होते थे और वो बायस डिसीजन होता ही था, क्योंकि उनको ज़्यादा नॉलेज था ही नहीं। अब ये जो डिसीजंस लिए जाते थे ये मेजॉरिटी ऑफ वोट्स के हिसाब से लिए जाते थे। जो प्रेसिडेंट है उसको कोई वीटो पावर नहीं दिया गया था, ना ही उसको कोई भी ओवरराइड करने का पावर नहीं दिया गया था। तो ये प्रोविज़न इसमें दिया था। तो ये सब चीज़ें ये Surat settlement में हमने देखी है। आगे हम देखेंगे मद्रास सेटलमेंट में क्या हुआ है, कैलकाटा सेटलमेंट में क्या हुआ है। तो ये सब चीज़ें हम आगे देखने वाले हैं। अगर आपको ये वीडियो नॉलेजेबल लग रहा है या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि ये आपके, आपके लाइफ में कुछ वैल्यू ऐड कर रहा है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए ये वीडियो को और मैक्सिमम लोगों के पास शेयर कीजिए। अगर आपका कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी सजेशन है, आप नीचे कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं। मैं इंश्योर करूंगा मैं खुद उस कमेंट को रिप्लाई करूंगा। Thank you very much. जय हिंद।